Guys, student of the year मेरा फेवरेट मूवी था और 2021, 22 और 23 में उन मूवी के तीनों के तीनों एक्टर्स के विकेट गिर गए। जब आलिया भट्ट का शादी हुआ था ना, मुझे लगा था कि मैं अगर आलिया भट्ट जैसे मेकअप कर लूँगी तो शायद मुझे भी कुकर कमाल ना मिल जाएगा गाइस, बट नहीं मिला। और इस बार मेरा रांझा तो मांझा से भी तेज निकला। मेरे सिद्धार्थ ने कियारा से शादी कर लिया और मैंने ट्राई किया था कियारा जैसा मेकअप करने का,
Flashback.
But वो भी नहीं हुआ। तो आज मेरी आखिरी उम्मीद है बेस्ट रिव्यूड Makeup Artist, मैं उनके पास जाऊंगी और ट्राई करूंगी कियारा जैसा दिखने का कि शायद मुझे मेरा कुकर कमालदा मिल जाए। तो चलो गाइस, बिना किसी देर के चलते हैं शोमी दी के पास। तो मैं आ गई बेस्ट रिव्यूड Makeup Artist के पास और मेरी ड्रेस तो देखो कितना सुंदर लग रहा है यार, बिल्कुल कियारा आडवाणी जैसा।
कुत्ता बिल्ली पाल लेना, गलतफहमी मत पालना।
तो अभी शोमी दी सबसे पहले तो मेरे फेस पे पोछा लगाएंगी एंड यहाँ पे मैं उनको कन्विंस कर रही हूँ कि यार पोछा मत लगाओ, मेरा चेहरा साफ है। फिर भी उनको तो पोछा लगाना ही है, क्या ही करूँ मैं। एंड अभी फाइनली मैंने भी हाथ में पोछा लेके थोड़ा सा मेरा मुंह पे पोछा मार ही लिया। अभी आती है बहुत ही ज्यादा सीरियस टाइम गाइस, क्योंकि शोमी दी एकदम हाथ में ना कैंची लेके रेडी हो गई है, मेरी आईब्राउ के बालों को वो ट्रिम कर रही है। और आप बस देखो मेरा चेहरा कितनी ज्यादा सीरियस थी मैं। एंड अभी हमको अप्लाई करना है लेंस हमारे आंखों में, जो कि हुआ नहीं। तो शोमी दी अभी उनका हाथ घुसेड़ेगी मेरी आंखों के अंदर एंड यार हो गया और मुझे आंसू भी आने लग गए यार। ये लेंस लगाने का प्रोसीड्योर किस किस को डरावना लगता है मुझे प्लीज बताओ। तो अभी PAC का कुछ टोनर टाइप का अप्लाई किया जाएगा मेरे फुल फेस पे, ताकि चेहरा एकदम ग्लोई ग्लोई चांद जैसा हो जाए। नहीं गाइस, चांद में भी दाग होता है, बट आज के मेकअप के बाद मेरे फेस में भी दाग बिल्कुल नहीं होने वाला। तो अभी लगाया जाएगा मॉइस्चराइजर। तो ये है बॉडी शॉप का कुछ विटामिन सी वाला मॉइस्चराइजर क्रीम, जो कि बहुत ही अच्छे से शोमी दी एकदम मसाज कर करके मेरे स्किन के सारे पोर्स के अंदर, सारे रोम के अंदर घुसेड़ देंगी। और यहाँ पे शोमी दी फोन पे किसके साथ बात कर रहा है यार, शायद उनके बॉयफ्रेंड के साथ हो भी सकता है, किसको पता है गाइस। और यहाँ पे शोमी दी इतना अच्छे से मसाज कर रही थी कि मैं तो सो ही जा रही थी। तो अभी हमारी स्किन में लगाया जाएगा इल्यूमिनेटर, ताकि हमारा स्किन ना एकदम मतलब डिस्को लाइट जैसा ग्लो करे गाइस। तो इसीलिए शोमी दी बहुत ही अच्छे से इस इल्यूमिनेटर को मेरी स्किन पे अप्लाई कर देंगी, जो कि प्राइमर का भी काम कर लेगा।
गाइज इस वाले स्टेप को बोला जाता है कलर करेक्शन। मुझे नहीं पता यार इससे कोई करेक्शन हो रहा है या नहीं हो रहा, मुझे नहीं पता। मुझे तो लग रहा है कि मेरा चेहरा और बिगड़ जा रहा है, बट कोई बात नहीं गाइज, ट्रस्ट the process. यहाँ पे मेरे डार्क सर्कल को और ज़्यादा डार्क कर दिया जाएगा, मेरे मूछें बनाए जाएंगे, दाढ़ी बनाया जाएगा और भी बहुत सारी चीज़ें बनाई जाएंगी, जो कि अभी देख के फ़िलहाल तो बहुत ही गंदा लग रहा है, थोड़ी बंदर जैसी शक्ल की लग रही हूँ मैं, बट कोई दिक्कत नहीं, बाद में सही हो जाएगा। अभी फाइनली सारे दाग धब्बे को छुपाने के लिए फाउंडेशन लगाया जाएगा, उसके साथ भी ना कुछ तो इल्यूमिनेटर जैसा, हाइलाइटर जैसा मिक्स किया गया है। और आप बस देखो यार क्या कवरेज है फाउंडेशन का, मतलब मेरा चेहरा क्या, मेरा लिप्स भी बिल्कुल पूरी तरह से ढक जा रहा है। मतलब यार एक सफ़ेद कागज़ जितना सफ़ेद होता है ना, मेरा चेहरा भी उतना ही सफ़ेद लग रहा है, है ना। मतलब मेरे स्किन कलर का ही है, ज़्यादा सफ़ेद भी नहीं, बट बिल्कुल सारी चीज़ें ढक गई हैं, बिल्कुल एक भी डार्क सर्कल, और इवन मेरे आईब्राउज भी ढक जा रहे हैं यार, क्या ही बताऊं। गाइस मेकअप को वाटरप्रूफ बनाने के लिए ना ये दो जो चीज़ें हैं, एक फाउंडेशन और एक उसमें मिलाया जाता है कुछ, मुझे नहीं पता वो क्या है, बट इससे मेकअप बिल्कुल वाटरप्रूफ हो जाता है। तो ये वाला फाउंडेशन फिर से थोड़ा थोड़ा करके हमारे फेस पे अप्लाई किया जा रहा है। यहाँ पे मेरे आँख में घुस रहा था बट घुसा नहीं, तो इसलिए मैं बोल रही हूँ कि नहीं घुसा है। तो देखो यार कितनी सुंदर लग रहा है मेरा चेहरा, सफ़ेद सफ़ेद आईब्राउ, सामने के बाल भी सफ़ेद हो गए। ओ हो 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 कितनी सुंदर। तो ये सुंदरता को लॉक करने के लिए अभी लगाया जाएगा पाउडर। देखो देखो यार, ऐसी अजीब फेस क्यों बनाती हूँ मैं। ओ सॉरी, पाउडर नहीं लगाया जाएगा गाइस, अभी शायद यहाँ पे ब्लशर लगाया जा रहा है, है ना। हाँ जी, ब्लशर लगाया जाएगा ताकि मैं अगर ना भी शर्माऊं तो भी मुझे देख के ऐसा ही लगे कि मैं बहुत शर्माती हूँ, मैं बहुत शर्मीली लड़की हूँ। और लोग शर्माते जब है ना तो बहुत ही सुंदर तरीके से हंसते हैं, और मुझे देखो यहाँ पे <laughs> बिल्कुल चुड़ैल जैसे हंस रही हूँ। तो अभी फाइनली मेरी सुंदरता को लॉक कर दिया जाएगा, तो इसलिए लगाया जा रहा है बहुत सारा पाउडर, बिल्कुल वॉशिंग पाउडर निरमा लगूंगी मैं गाइज, अभी अभी लगूंगी, बट आप बाद में देखना, ठीक है ना। मतलब बहुत ही सुंदर लुक आएगा। तो अभी मैं बिल्कुल बजरंग बली बन चुकी हूँ एंड एकदम फेस में बहुत सारा एक्सप्रेशन करते हुए पाउडर लगवा रही हूँ। तो मेरे फेस में ये वॉशिंग पाउडर निरमा को छोड़ दिया गया है लगा के, शोमिदी हटाने भूल गई है। तो अभी मेरे आईब्राउज पे लगाया जा रहा है आईब्राउ पोमेड, और मुझे ना इतना ज़्यादा हंसी आई क्योंकि शोमिदी शायद यही बोल रही थी कि तुम्हारे तो आईब्राउज एक एक आईब्राउज एक एक टाइप के है यार, बट कोई बात नहीं, इसको भी ठीक कर दिया जाएगा गाइस। यहाँ पे मैं हंसी रोक के बैठी हुई हूँ, बहुत ज़्यादा सीरियस होने की कोशिश कर रही हूँ, और शोमिदी मेरी आईब्राउज को ठीक करने की एक जैसी करने की कोशिश कर रही है। शायद मेरी आईब्राउज जुड़वा बहन जैसे तो नहीं दिखेंगे, बट सौतेली बहन जैसे ज़रूर दिखेंगे। क्यों लग रहा है ना मेरे आईब्राउज बहुत ही ज़्यादा सुंदर। तो अभी फाइनली मेरे आईज के ऊपर लगाया जा रहा है आई शेडो बेस, ताकि हमारा आई शेडो भी बिल्कुल long lasting and water proof रहे। तो अभी सबसे पहले ना लगाया गया है एक लाइट पिंकिश कलर का आई शेडो। इसी से ना पूरा क्रीज क्या होता है, <laughs> क्रीज को शोमिदी अच्छे से ब्लेंड आउट कर देंगी ताकि एकदम ना नेचुरल सा लुक आए, पिंकी पिंकी वाला। तो मैट पिंक आई शेडो से क्रीज को ब्लेंड करने के बाद शोमिदी एक पिंक शिमरी आई शेडो मेरी फुल आईलिड पर अप्लाई कर देंगी एंड बहुत simply makeup look almost complete हो चुका है। अंडर आईज में भी पिंक कलर ही लगाया जाएगा। बहुत इजी I look है गाइज, आप लोग ज़रूर ट्राई करना और मुझे इंस्टाग्राम में फ़ोटो सेंड करना, ठीक है ना। तो लास्टली अप्लाई किया जाएगा थोड़ा सा मस्कारा ताकि हमारी जो आई लैशेज हैं वो बहुत ही ज़्यादा सुंदर हो जाए। एंड नीचे वाले लैश लाइन पे लगाया जा रहा है बहुत ही थिन वाला मस्कारा। यार इतना पतला मस्कारा क्या आपने कभी देखा है? एंड फाइनली एक natural looking false eye lashes लगा दिया गया है। और मैं हाथों को क्यों ऐसे हिला रही हूँ मुझे नहीं पता। तो यहाँ पे मैं आंखों को बंद करके बैठी हुई हूँ क्योंकि मुझे नहीं पता ना कि कब तक आंख नहीं खोल सकते। मैं देखो आंख खोली हूँ मैं और आंख चिपक गया था। ओ नो, सच्ची में चिपक गया था यार। तो अभी अर्चिता मेरी हेयर स्टाइल करेंगी। तो यहाँ पे बालों को अच्छे से मिडिल पार्टीशन किया जा रहा है। सामने वाले बाल बिल्कुल सफेद हो चुके हैं क्योंकि फाउंडेशन लग चुका है। वाह क्या बात है। बट गाइस आप लास्ट में देखना कितनी ज्यादा सुंदर लगूंगी मैं। तो गाइस आज के लिए तो मैं कियारा आडवाणी मतलब सेलिब्रिटी बनने वाली हूँ ना। तो सेलिब्रिटी का जब मेकअप होता है तब बहुत सारे लोग बहुत सारा काम करते हैं। जैसे यहाँ पे शोमिदी मेरे फेस को ब्रॉन्ज अप कर रही है, एक ब्रॉन्जर लगा के, और अर्चिता पीछे से ना बाल बना रही है, फ़ोन में बॉयफ्रेंड के साथ बातें कर रही है और बहुत सारी चीज़ें कर रही है। तो यार मैं सेलिब्रिटी हूँ, बिल्कुल सेलिब्रिटी वाला फील तो आना ही चाहिए। अभी यहाँ पे मेरी मोटी सी नोज़ को किया जा रहा है कॉन्टोर, और आप देखो कितने सारे लोग, इधर से एक आदमी उठ रहा है, इधर से एक इंसान उठ रहा है, मतलब सेलिब्रिटी तो मैं बन ही गई थी उस दिन। तो यहाँ पे गाइज मेरा जो मांग टीका है उसको थोड़ा सा ट्राई किया गया, बट उसको हटा भी दिया गया क्योंकि मेरे पे सूट नहीं कर रहा था। मैं कियारा आडवाणी हूँ नहीं ना, बट कोई बात नहीं, थोड़ा और मेकअप कर लूँगी तो लगूंगी कियारा आडवाणी जैसा। इसीलिए ब्लशर लगाया जा रहा है ढेर सारा पिंक पिंक कलर का, ताकि मैं बिल्कुल शर्मीली दुल्हन जैसी लगूँ, कियारा जैसी। तो इसको अच्छे से ब्लेंड कर दिया शोमिदी ने, और मैं बातें करना तो बंद करती नहीं हूँ। एंड लास्टली अप्लाई कर दिया जाएगा मुझको लिपस्टिक, वो भी न्यूड पिंकिश कलर का। एंड लास्टली मेरी ब्राउ बोन को हाईलाइट कर दिया जाएगा एंड फेस पे भी हाईलाइटर लगाएंगी शोमिदी। एंड ये हाईलाइटर ना बहुत ज़्यादा नेचुरल लुक देता है, ऐसा लगता है देख के कि आपकी स्किन ना नेचुरली ग्लो कर रहा है, बिल्कुल भी एकदम स्ट्रॉन्ग हाईलाइटर जैसा लुक आता ही नहीं है। एंड अभी मेरा हेयर स्टाइल हो रहा है और मैं तो इतनी बड़ी भुक्कड़ हूँ ना, मैं तो खाई जा रही हूँ और उसको बोल रही हूँ कि थोड़ी देर बाद कर दो, थोड़ी देर बात कर दो, बट मैं तो सेलिब्रिटी हूँ तो थोड़ी देर बाद क्यों करेंगे, खाते खाते भी मल्टीटास्किंग हो सकता है। तो इसीलिए ना यहाँ पे मेरा खाते खाते हेयर स्टाइल भी बन रहा है गाइस, और मैं बिरयानी खा रही थी बहुत ही यम्मी वाला। तो अभी शोमिदी मुझे ज्वेलरीज पहना रही है एंड गाइस ये ज्वेलरी ना बिल्कुल सेम टू सेम है कियारा आडवाणी जैसा, एकदम सेम लुक है guys. Wow, I just love this jewellery. ये ज्वेलरी मुझे इतना पसंद आया, बट ये मेरा नहीं है ना, इसलिए मेरे पास नहीं रहेगा। अगर आपको मुझे कुछ सेंड करना हो तो प्लीज़ यार ये वाला ज्वेलरी सेट सेंड कर दो, बहुत ज़्यादा ही सुंदर है। और कितनी सुंदर मुझे रोज़ भी मिला गाइस, 1 2 3, मतलब यार इतना सारा प्यार। मुझे तो मेरे बॉयफ्रेंड्स ने भी कभी रोज़ नहीं दिए थे इतने सारे, बट मुझे यहाँ पे जाके रोज़ेस भी मिल गए। बट सच्ची बात बताऊँ मैं, ये रोज़ेस मेरे लिए नहीं, मेरे हेयर स्टाइल के लिए है, बट एक रोज़ तो मैंने चुरा के रख ही लिया था मेरे पास। <laughs> तो अभी रोज़ से मेरा हेयर स्टाइल किया जाएगा क्योंकि अनुष्का ने भी ना रेड कलर के ही फ्लावर्स लगाए थे उसके बन में। एंड अभी दुपट्टा भी लगा दिया गया है गाइस। ओ my God, कितनी सुंदर वाली कियारा जैसी लग रही हूँ मैं, बट मुंह इतना बनाऊंगी तो कैसे सुंदर लगूंगी। तो लास्टली एक बिंदी भी लगा दिया गया and yeah look is done. So guys, ये जो कियारा आडवाणी का वेडिंग लुक है वो मैंने बेस्ट रिव्यूड Makeup Artist मतलब शोमिदी से करवाया है। एंड अगर आप भी बेस्ट रिव्यूड Makeup Artist से मेकअप करवाना चाहते हो then मैं शोमिदी का कॉन्टैक्ट डिटेल्स पूरा स्क्रीन में डाल दूंगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। एंड अगर आप मेकअप सीखना चाहते हो
तो मेरा जो नेक्स्ट क्लास है वो स्टार्ट होने वाली है अप्रैल से, तो अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो इसी नंबर पे कांटेक्ट कर दीजिएगा।
एंड गाइस शोमिदी का यूट्यूब चैनल भी है, तो अगर आप मेकअप देखना चाहते हो, व्लॉग सीखना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे दिया है, जल्दी से चेकआउट कर लो, ठीक है? बाय। हाँ यार लाइक तो जरूर करना, ठीक है ना? बोल दो प्लीज मेरे लिए।
एकदम एकदम प्लीज, इस लुक के लिए प्लीज लाइक तो एकदम बनता है।
हाँ मेरे लिए नहीं सही तो लुक के लिए लाइक कर दो, बट कर दो, ठीक है?
कायरा के लिए कर देने के लिए।
हाँ कायरा
काय काय काय
कियारा कियारा।
कियारा नाम नहीं पता लोगों को यार, तो लाइक कर दो गाइस। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
बाय।
दूर दूर तक कायरा नहीं लग रहे हो तुम।
थप्पड़ लगाऊंगी।